दोस्तों आज इस वीडियो को देख के आप लोग online insurance करवा पाएंगे अपनी bike, car, scooty, scooter, auto rickshaw या फिर ट्रक का। इनमें से कोई सी भी चीज़ का अगर आप लोग online insurance करवाना चाहते हैं तो आप लोग घर बैठे ही online insurance करवा सकते हैं। online insurance के क्या फ़ायदा है? सबसे पहला फ़ायदा यह है कि आपको कोई कमीशन देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको उतना ही पेमेंट देना होगा जितने का आपका इंश्योरेंस है। दूसरा, आपका टाइम बच जाएगा क्योंकि आपको इंश्योरेंस कराने के लिए सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, वहाँ पे लाइन लगेगी और आपको लाइन में लगना पड़ेगा। तो online insurance करवा के दोस्तों आपका पैसा भी बच जाएगा और आपका टाइम भी बच जाएगा। आप online insurance अप्लाई कर सकते हैं अपने मोबाइल की मदद से या फिर अपने कंप्यूटर के मदद से भी। तो आज जो मैं तरीका बता रहा हूँ वो आपके मोबाइल से बताऊंगा, मतलब कि आप अपने मोबाइल से इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो आज की वीडियो शुरू होती है यहाँ से, लेकिन उससे पहले दोस्तों छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर दें। अगर आपको भी दिक्कत आती है online insurance करवाने में तो आप लोग कमेंट करके अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मेरी तरफ से आपकी पूरी सहायता की जाएगी। दोस्तों online insurance करने के लिए आपको गूगल क्रोम पे आना है और सर्च करना है policy bazar. तो जो भी सबसे पहली साइट आएगी आपको उस पर क्लिक करना है। अगर आप लोग डायरेक्टली इस साइट पर आना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, उस लिंक पर क्लिक करके आप लोग इस पेज पे आ सकते हैं। अब यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है कि आप अपने फोर व्हीलर का कराना चाहते हैं या फिर टू व्हीलर का।
तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि टू व्हीलर का इंश्योरेंस कैसे करवा सकते हैं, लेकिन अगर आप फोर व्हीलर का या फिर हैवी इक्विपमेंट का इंश्योरेंस करवाना चाहते हैं तो सेम स्टेप फॉलो होंगे। तो टू व्हीलर पे क्लिक करेंगे और आप फिर एक नए पेज पे पहुंच जाएंगे। दोस्तों ऑनलाइन करवाने का एक फ़ायदा ये भी है कि अगर आप ऑफलाइन एक साल का इंश्योरेंस करवाते हैं तो आपके 1600 रुपये से लेके 2000 रुपये लग जाएंगे, लेकिन यहाँ पे आपको 600 रुपये से लेके 1000 रुपये तक के पैकेज मिल जाएंगे जो आपकी बाइक को और आपको एक साल तक इंश्योर कर देंगे। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। सबसे पहले अगर आपके पास में आपकी गाड़ी का नंबर है तो वो डाल के आप लोग इंश्योरेंस कर सकते हैं। दूसरा, अगर आपके पास में आपकी गाड़ी का नंबर नहीं है तो प्रोसीड विदाउट नंबर पर क्लिक करके आप लोग इंश्योरेंस अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे गाड़ी नंबर डालने के बाद में गेट क्यूट्स पे आपको क्लिक करना है। फिर आप एक नए पेज पर पहुंच जाएंगे जहां पर आपसे पूछा जाएगा आप जिस गाड़ी का इंश्योरेंस करवाना चाहते हैं वो कौन सी कंपनी है। तो अगर इन ऑप्शन में से वो कंपनी है तो आप लोग टिक कर देंगे, वरना तो यहाँ पे अदर पे क्लिक करके आपको कंपनी नेम डालना पड़ेगा। उसके बाद में आपकी गाड़ी का मॉडल नंबर पूछा जाएगा, तो इन ऑप्शन में मिलेगा तो आप लोग टिक कर दें, वरना तो अदर पे जाके आप लोग मैन्युअली लिखें कौन सी गाड़ी का कौन सा मॉडल है। फिर आपसे पूछा जाएगा आपकी जो गाड़ी है वो कौन से साल में रजिस्टर्ड हुई है, तो ये सारी डिटेल आपकी आरसी पे लिखी होंगी। तो सेलेक्ट कर दें जिस भी ईयर में आपकी जो गाड़ी है वो रजिस्टर्ड हुई होगी। उसके बाद में आपसे पूछा जाएगा कि आपकी जो पुराना इंश्योरेंस है वो कौन सी कंपनी के साथ में है। अगर आपको पता है इनमें से कोई सी भी कंपनी है तो आप लोग टिक कर दें, वरना तो अगर आपको नहीं पता तो इस बॉक्स पे टिक कर दें, अपना आपकी नेक्स्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे आपके सामने एक लिस्ट खुल जाएगी जिसमें प्राइस दे रखे होंगे, जैसे कि यहाँ पे 921 रुपये का, 947 रुपये का और भी हैं दोस्तों। आप लोग अपने हिसाब से कम से कम ले सकते हैं, फिर ज़्यादा से भी ज़्यादा ले सकते हैं। ये बॉक्स खुलेगा, आप इसे सबसे पहले कट कर दें। अब पॉलिसी अप्लाई करने से पहले आप लोग आरसी अपने हाथ में ही रखिएगा, क्योंकि आपको आगे डिटेल कुछ ऐसी देनी होंगी जो आपकी आरसी पे लिखी होंगी। अगर आपके पास में आपकी आरसी नहीं है तो आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। मैंने वीडियो डाल रखी है, इस वीडियो को देखने के बाद में वो वीडियो देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है।
ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो दोस्तों आपको ज़्यादा पैसे नहीं देने पड़ेंगे और 30 दिन के अंदर आपके घर पे आपकी RC आ जाएगी। RC apply करने से पहले आपको FIR करवानी पड़ेगी, तो मैंने इस पे भी वीडियो बना रखी है कि आप लोग Online FIR कैसे कर सकते हैं और जिसमें आपको हाथों हाथ ही आपकी जो FIR copy होगी, FIR number होगा वो मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, इस वीडियो को देखने के बाद में ये दोनों वीडियो ज़रूर देख लें। तो दोस्तों लिस्ट तो आपको पता चल गई कि कैसे कैसे यहाँ पे रेट हैं, अब आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट करना है। लेकिन उससे पहले पॉलिसी दोस्तों 3 टाइप की होती हैं। तो दोस्तों इंश्योरेंस पॉलिसी 3 टाइप की होती है, कॉम्प्रेहेंसिव, जीरो डेप और third party only. Comprehensive policy में 50 से 75% तक आपको पैसा वापसी मिल जाता है अगर आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट होता है तो, जैसे कि प्लास्टिक पे, ग्लास पे, रबड़ पे वगैरह वगैरह। साथ ही अगर आपकी गाड़ी चोरी हो जाती है तो आपको 100% जितना भी आपकी गाड़ी का उस टाइम तक वैल्यू रहेगा उतना आपको पैसा वापसी मिल जाएगा। जीरो डेप पे 75 से 100% मिलता है, रबड़, फाइबर और आपका जो मेटल हुआ और ग्लास हुआ। साथ ही अगर आपकी गाड़ी चोरी या फिर गुम हो जाती है तो आपको 100% जो कैश होता है गाड़ी का वो वापसी मिल जाता है, लेकिन वो आपकी गाड़ी की वैल्यू उस दिन क्या थी जिस दिन चोरी हुई है उस हिसाब से आपको कैश मिलेगा। थर्ड पार्टी ओनली में होता यह है कि आपकी गाड़ी का इंश्योरेंस नहीं होता, ये इंश्योरेंस होता है उस व्यक्ति का जो गाड़ी पे बैठा है, मतलब कि पर्सन का होगा, ये गाड़ी का नहीं होगा। अगर आपकी गाड़ी 6 साल से या फिर उससे ज़्यादा पुरानी है तो दोस्तों आप कॉम्प्रेहेंसिव नहीं कर सकते, जीरो डेप पॉलिसी नहीं अप्लाई कर सकते, आपको अप्लाई करनी होगी थर्ड पार्टी ओनली। हाँ, अगर आपकी गाड़ी चेकिंग में पकड़ी जाती है तो आप लोग थर्ड पार्टी ओनली दिखा के बच सकते हैं, आपका जुर्माना नहीं कटेगा। तो आप लोगों ने तीनों पॉलिसी जान ली कि इसका मतलब क्या होता है और इसमें से कौन सी अच्छी है। अगर मैं सजेस्ट करूँ तो दोस्तों अगर आपकी गाड़ी ज़्यादा पुरानी नहीं है तो आपको ज़ीरो डेप ही अपनाना चाहिए। हाँ, अगर आपकी गाड़ी ज़्यादा पुरानी है तो दोस्तों आपके पास में कोई और ऑप्शन नहीं है, आपको थर्ड पार्टी ओनली ही चुनना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे इसे ज़ीरो डेप पे क्लिक कर देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं IDV लिखा है और प्रीवियस NC भी लिखा है। अब मैं IDV बता देता हूँ। IDV पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये होती है दोस्तों आपकी गाड़ी की वैल्यू। तो एडिट पे जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो ये आ जाएगा। अब यहाँ पे मिनिमम वैल्यू जो अगर आपकी गाड़ी चोरी हो जाती है, गुम हो जाती है, 24,000 रुपये से लेके 57,683 रुपीज़ मिल जाएगा। अगर आप इसे ऊपर करना चाहते हैं तो अपने हिसाब से भी इसे अच्छे से लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे बढ़ा के इसे 35,000 कर देता हूँ टोटल और अपडेट IDV पे क्लिक कर देता हूँ। तो आपकी गाड़ी की जो वैल्यू हो गई होगी, देखिए यहाँ पे लिखा रहा है 35,000 रुपये हो गई है। 35,000 रुपये से लेके 60,000 रुपये तक के बीच में आपको अगर आपकी गाड़ी चोरी होती है तो वापसी ही मिल जाएगा। प्रीवियस NCB होता है ये कि दोस्तों आपको बताना होगा यहाँ पे कि अगर आपने कोई क्लेम लिया है पिछले साल कोई सी भी इंश्योरेंस पॉलिसी से अपनी गाड़ी के ऊपर, तो वो आपको बताना होगा। अगर नहीं लिया है तो आपको इस कॉलम को छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट करना है कि आप कौन सा प्रीमियम लेना चाहते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको इंश्योरेंस अप्लाई करना है। तो आप लोगों ने स्टार्टिंग में देखा था कि जो IDV value थी वो कम थी, लेकिन हमने यहाँ पे थोड़ा सा इसे कस्टमाइज़ करा तो IDV value ज़्यादा हो गई, 35,000 रुपये हो गई। तो आपको इंश्योरेंस पॉलिसी लेने से पहले आपको ये चीज़ देखनी है कि कौन सी कंपनी IDV value ज़्यादा दे रही है, तो आप लोग इसे अपने हिसाब से चेक कर लें और जो भी कंपनी ज़्यादा वैल्यू दे रही हो आप वही इंश्योरेंस लें। तो मैं दिखाने के लिए HDFC पे ही क्लिक कर देता हूँ। तो HDFC पे जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद में यहाँ पे आपको जिस गाड़ी का आप लोग इंश्योरेंस कराना चाहते हैं उस गाड़ी का जो ओनर है उसका नाम देना होगा, मोबाइल नंबर देना होगा, ईमेल ID देनी होगी, रजिस्ट्रेशन एड्रेस देना होगा, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट अपना आप आ जाएगा और आपको पिन कोड लिखने के बाद में कंटिन्यू टू स्टेप 2 पे क्लिक कर देना होगा। फिर आप एक नए पेज पर आ जाएंगे जहां पे आपको नॉमिनी नेम देना होगा। नॉमिनी बना सकते हैं आप अपने मम्मी को, पापा को, भाई को, बहन को, हस्बैंड को या फिर वाइफ को। जिसका भी नेम दें उसका यहाँ पे आपको नीचे रिलेशन देना है कि आपने किसका नेम दिया है। उसके बाद में नॉमिनी की एज सेलेक्ट करनी है। उसके बाद में ये जो ऑप्शन आ रहा है is your vehicle finance, इनको ये बताना है कि आपकी जो गाड़ी है जिसका आप इंश्योरेंस कराना चाहते हैं ये फाइनेंस पे ली गई है। अगर फाइनेंस पे ली गई है तो आपको येस करना है और बताना है कि कौन सी कंपनी से आपने फाइनेंस कराया है। अगर आपकी जो गाड़ी है वो कैश पे है तो आपको नो पे क्लिक रहने देना है और कंटिन्यू टू स्टेप 3 पे क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों आप एक नए पेज पर आ जाएंगे जहां पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा होगा और फिर आपको यहाँ पे इंजन नंबर डालना है, चेसिस नंबर डालना है, ये दोनों आपके RC पे लिखे होंगे। फिर उसके बाद में रजिस्ट्रेशन डेट डालनी है और उसके बाद में मैन्युफैक्चरिंग डेट डालनी है। ये सारी चीज़ें आपकी RC पे लिखी होंगी। उसके बाद में आपको बताना है कि आपने जो नेम दिया है वो RC और इंश्योरेंस पॉलिसी का सेम नेम है, सेम है तो आपको येस करना है। और दोस्तों अलग तो रखिएगा ही मत, क्योंकि फिर जब पुलिस पकड़ेगी तो प्रॉब्लम होगी, तो आप इसे येस ही रहने दीजिएगा। और उसके बाद में आपको सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक कर देना होगा। फिर उसके बाद में आप लोग पेमेंट वाले पेज पे आ जाएंगे जहां पर आपका जो पैक होगा उसका अमाउंट होगा, GST का अमाउंट होगा और अगर आप कोई अलग से इंश्योरेंस लेना चाहते हैं तो उसका भी यहाँ पे दे रखा होगा, आप इसे ले सकते हैं फिर नहीं ले सकते, ये आपकी मर्ज़ी है। उसके बाद में आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे गेट अपडेट ऑन व्हाट्सएप और ये टिक होगा, इसका ध्यान रखिएगा। अगर ये टिक ना हो तो इस पर टिक कर दीजिएगा, तो आपका जो इंश्योरेंस होगा वो आपके व्हाट्सएप पे भी भेज दिया जाएगा। फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पे समरी में आपका डिटेल वगैरह होगा जिसमें आपकी गाड़ी की सारी चीज़ें लिखी होंगी। तो फिर आपको पे सिक्योरली पे क्लिक करना होगा। फिर आप इस पेज पे आ जाएंगे। जैसे ही आप इस पेज पे आएंगे तो आपकी जो मेल आईडी होगी उस पर मेल आ गया होगा और मैसेज भी आ गया होगा आपके मोबाइल नंबर पे। और यहाँ पे आप लोग पेमेंट कर पाएंगे डेबिट कार्ड के through, credit card, net banking, UPI, wallet, या फिर अगर आप EMI पे भी पेमेंट करना चाहते हैं तो पेमेंट कर सकते हैं। तो ATM card से करना चाहते हैं तो डेबिट कार्ड पे क्लिक करेंगे, कार्ड नंबर डाल देंगे, नेम ऑफ कार्ड डालेंगे, एक्सपायरी डेट और CVV डाल देंगे और यहाँ पे जो पे लिखा है इस पर क्लिक कर देंगे। आपके नंबर पे एक OTP जाएगा और OTP डालने के बाद में यहाँ पे आपका जो पेमेंट होगा वो सक्सेसफुली हो जाएगा और आपके व्हाट्सएप और आपके मोबाइल नंबर पे भी इंश्योरेंस नंबर आ जाएगा और एक रिसिप्ट खुलेगी। इसके बाद में आपको वो डाउनलोड कर लेनी है। डाउनलोड करने के बाद में उसका प्रिंट आउट निकाल लेना है और प्रिंट आउट की लेमिनेशन करके अपने पास रख सकते हैं। दोस्तों अगर पुलिस पकड़ती है तो वो प्रिंट आउट आप दिखा सकते हैं, वही आपका ओरिजिनल होगा।
तो वो एक हार्ड कॉपी होगी, तो उसका लेमिनेशन करवाना ना भूलें। दोस्तों इसके आगे का प्रोसेस मैं नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि मेरी जो पॉलिसी अभी चल रही है उसको एक्सपायर्ड होने में अभी काफ़ी टाइम है। तो दोस्तों ये था पूरा प्रोसेस online insurance अप्लाई करने का। अगर आपको फिर भी कहीं दिक्कत आती है, आप कहीं फंस गए हैं, तो आप लोग कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कहाँ आपको दिक्कत आ रही है। मेरी तरफ से आपको बहुत ही जल्दी सहायता करी जाएगी। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी वीडियो online insurance के ऊपर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो और इसी टाइप की और आप वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और आप इसी टाइप के और इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अभी कर दें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर करें। तो मिलते हैं अपने एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।